On Badshai trading group में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते हैं। सो, दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ लाइव ट्रेड के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूं कि मार्केट के अंदर, लाइव मार्केट के अंदर मार्केट की जो सेंटीमेंट है, मार्केट की जो बिहेवियर है, वो हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करें और उसके लिए क्या क्या चीज मैं खुद फॉलो करता हूँ। मार्केट की सेंटीमेंट और बिहेवियर का मतलब क्या है कि मार्केट की मेन डायरेक्शन, मार्केट एक्चुअली जाना कहाँ चाहता है। एक्चुअली चार्ट आप यूजुअली नॉर्मली देखोगे कुछ और दिखाएगा, बट अंदर की जो सेंटीमेंट वो कुछ अलग है। तो अंदर की जो सेंटीमेंट है, अंदर की जो मार्केट की बिहेवियर है, जो मार्केट एक्चुअल में जिस डायरेक्शन में जाना चाहता है, जो दिखाना नहीं जो जाना चाहता है, वो कहीं ना कहीं मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, वो भी लाइव मार्केट के अंदर। करेंटली आप मार्केट को देखोगे, मार्केट कहीं ना कहीं एग्जैक्ट ये जो आ, यहाँ पर लेवल क्या है 43,800 से मार्केट अपर साइड की मोमेंटम कंटिन्यू करना स्टार्ट किया। प्रीवियस डे मतलब कल मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं गैप अप ओपनिंग हुआ। After the gap up opening market यहाँ पर अपने अपर साइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश किया। आज मॉर्निंग में क्या हुआ, गैप अप खुला, खुलने के बाद मार्केट यहाँ पर सपोर्ट लेते ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। यूजुअली यहां से लेके यहां तक अगर आप लोग देखोगे तो हम लोगों के दिमाग के अंदर क्या आ रहा है, market is no doubt very bullish market और यहां से हम लोगों को बाई करना चाहिए। और एक्चुअली मार्केट क्या बुलिश है, चलो एक बार इस चीज को हम लोग अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। दोस्तों मार्केट के अंदर अभी अगर आप प्रेडिक्शन कर रहे हो, मतलब आज अगर मार्केट के अंदर कामकाज कर रहे हो, तो एक चीज को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि मार्केट के अंदर चार पांच दिन की जो बिहेवियर है उसको कैलकुलेशन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग कल दिन को छोड़ते हुए अगर हम लोग कैलकुलेशन करें तो एक चीज को आप नोटिस करो, मार्केट के अंदर मेजर बिहेवियर अभी क्या चल रहा है, मार्केट के अंदर सेंटीमेंट क्या है। अब एक चीज को नोटिस करो, मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर तो आ रहा है बट हायर लेवल पे प्राइस सस्टेन नहीं हो पा रहा है। मार्केट तो यहां से ऊपर आ रहा है but higher level price sustain नहीं हो पा रहा है। ऊपर आया मार्केट नीचे गिर जा रहा है, ऊपर आ रहा है मार्केट नीचे गिर जा रहा है, ऊपर आ रहा है मार्केट नीचे गिर जा रहा है, ऊपर आ रहा है मार्केट नीचे गिर जा रहा है। ये सारे डे को अगर आप कैलकुलेशन निकालोगे तो एक चीज हम लोगों को समझ में आ रहा है, मार्केट हायर लेवल पे प्राइस सस्टेन नहीं हो पा रहा है। मतलब बायर पूरी कोशिश कर रहा है कि मार्केट को पुश करके ऊपर लेके जाओ, आगे लेके जाओ, बट सेलर बायर की प्लान को सक्सेसफुल होने ही नहीं दे रहा है। इसको हम लोग कैसे समझे, ये क्या मैं ऐसे ही बोल रहा हूं या इसके पीछे मेरा लॉजिक रीजन है? इसके पीछे मेरा लॉजिक रीजन है प्रीवियस कुछ चार्ट बिहेवियर को डीप ऑब्जर्वेशन करना। अगर आप सिंपली तरीके से चार्ट देखना जानते हो तो एक चीज को आप नोटिस आउट करो, मार्केट के अंदर ईच एंड एवरी डे आपको देखने को मिलेगा कि मार्केट स्टार्टिंग में तो ऊपर आ रहा है बट बायर प्राइस को सस्टेन नहीं हो दे रहा है। ये सारे चार्ट को अगर आप लोग देखोगे, ये सारे चार्ट आपको यही बोल रहा है कि अभी कहीं ना कहीं सेलर मार्केट को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। बट अभी आप लोग देखोगे टेन अक्टूबर मतलब कल दिन के अंदर मार्केट के अंदर एक पुल आया और ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि अपर साइड में प्राइस अपने आप को होल्ड कर दिया, सस्टेन कर दिया। कैसे मैं कह रहा हूं, जैसे आप प्रीवियस डे देखो, जहां से मार्केट मोमेंटम स्टार्ट कर रहा है वहां तक मार्केट सेलर वहां तक लेके आया, मतलब बायर जहां से मार्केट को ऊपर लेने की कोशिश कर रहा है, सेलर प्राइस वहां तक लेके खड़ा कर दे रहा है। बायर जहां तक प्राइस लेने की कोशिश कर रहा है, सेलर वहां से प्राइस खड़ा कर दे रहा है। बट इस दिन क्या हुआ, बायर जहां से प्राइस लेके ऊपर आया, सेलर ने उसी जोन तक लेके नहीं आ पाया। तो इसको हम लोग कह सकते हैं जैसे पॉजिटिव क्लोजिंग। बट ये पॉजिटिव क्लोजिंग होने के बाद भी हम लोग बेयरिश सेंटीमेंट में क्यों है, दैट बिकॉज ऑफ द लंबे टाइम फ्रेम में आप देखोगे वन आवर टाइम फ्रेम में, अभी आप try to understand one hour time frame में देखोगे तो पिक्चर क्लियर हो जाएगा। दस मिनट टाइम फ्रेम में हम लोगों ने क्या समझा कि प्राइस हायर लेवल पे सस्टेन ही नहीं हो पा रहा है, है ना। और दस मिनट टाइम फ्रेम में आप देखोगे मार्केट के अंदर एक बेयरिश सेंटीमेंट था यहां से यहां तक, और ये एक तरह का यूजुअली एक पुल बैक है। मतलब ये कोई ऐसा नहीं कि मार्केट के अंदर बाइंग का कोई इंडिकेशन मिल गया, मार्केट के अंदर जो हो गया कल का जो बड़ा मूवमेंट हुआ उसको देखते हुए कह सकते हैं अभी तो मार्केट बहुत भागेगा, ये ऐसा नहीं है। ये एक टाइप की बेसिकली पुल बैक है जो इंडिकेट करता है कि मार्केट यहां से और नीचे आएगा। लाइक एग्जाम्पल कोई भी बियरिश मार्केट लाइक दिस, एक तरह का बियरिश मार्केट है, मार्केट नीचे आया, ये पुल बैक हुआ, हल्का पुल बैक। अगर आप यहां से लेके यहां तक आप पुल बैक को देखते हुए बोलोगे बस अभी सेलर का तो खत्म हो गया, अभी ऊपर ही आएगा, तो यू आर टोटली रॉन्ग। मार गिरती हुई मार्केट के अंदर ये पुल बैक आना, ये कहीं ना कहीं बुल मार्केट की निशानी नहीं होती है, ये अपने बियरिश ट्रेंड जो करंट ट्रेंड चल रहा है उसकी कॉन्टिन्यूएशन की इंडिकेशन होता है। जैसे यहाँ पर देखो मार्केट ऊपर आया फिर नीचे आ गया, वो एक बात है ना, हम लोग कहते हैं शेर अगर दो कदम पीछे आ जाता है इसका मतलब ये नहीं कि शेर भाग रहा है, डर के भाग रहा है, उसका मतलब है और जबरदस्त तरीके से अटैक करने की कोशिश कर रहा है। उसी तरह बियरिश मार्केट में बुल आ जाना, इसका मतलब ये नहीं कि बियरिश मार्केट खत्म हो गया अभी बुलिश मार्केट आ गया है, इसका मतलब ये हो जाता है कि मार्केट और नीचे आना चाह रहा है, है ना। सो अभी भी यहाँ पर यही हो रहा है मार्केट के अंदर। अभी भी आप सिनारियो देखो, मार्केट डाउन साइड आया, ऊपर आ गया, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट यहाँ से और ऊपर आना चाह रहा है, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि मार्केट यहाँ से नीचे आ सकता है। मैंने एक बात यहाँ पर वर्ड यूज किया, ये भी हो सकता है। हो सकता है का मतलब क्या है, सम टाइम देखा गया है कि यहाँ से मार्केट रिवर्स लेके ऊपर भी जाता है, तो उसका पैटर्न अलग होता है। अभी वो पैटर्न क्रिएट नहीं हुआ तो मैं अभी उसके ऊपर डिस्कस नहीं करूंगा, right. So I hope all of you understand. So अभी मेरा व्यू क्या है, अभी मैं किस टाइप से मार्केट को प्रेडिक्शन कर रहा हूँ या देख रहा हूँ, मेरे व्यू और मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है मार्केट को लेके, जो मैंने अभी आप लोगों को एक्सप्लेन किया, जो भी मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया, सारे चीजों को देखते हुए मैं यहाँ पर एक डिसीजन ले सकता हूँ कि मार्केट अगर in case any scenario support breakdown कर जाता है, सो इन दैट सिनेरियो यहां से एक डाउन साइड की मोमेंटम आज हम लोगों को देखने को मिल सकता है। और क्यों मैंने आप लोगों को बताया इतने सारे एग्जाम्पल को देते हुए। ओके, सो लेट्स सी, अभी देखते हैं क्या होता है। ओके,
यहाँ पर क्लोज हो चुका है और जैसे अभी आप लोग देखोगे मॉर्निंग के अंदर जो हम लोगों की सेंटीमेंट एनालिसिस था आ, वो कहीं ना कहीं बहुत ही जबरदस्त तरीके से यहाँ पर वर्क किया। जैसे मैं यहाँ पर आप लोगों को रिप्ले चार्ट में यहाँ पर दिखाऊं तो आप लोग बहुत अच्छी तरीके से समझोगे। अकॉर्डिंग टू दिस मार्केट के अंदर आज कहीं ना कहीं 100 प्लस डाउन साइड की मोमेंटम देखने को मिला। एक्सपायरी डे था, मोमेंटम थोड़ा कम मिला एंड प्रीमियम भी बहुत ही फास्ट डिके हो रहा है। बट हम लोगों का पॉइंट ये नहीं है कि कितना प्रॉफिट कमाया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। पॉइंट यहाँ पर ये आ जाता है, यहाँ पर जो मैं आप लोगों को लाइव मार्केट के अंदर मार्केट की सेंटीमेंट, मार्केट की बिहेवियर जो आप लोगों को ऑब्जर्वेशन कर रहा हूं, क्या इससे आप लोगों का बेनिफिट हो रहा है? देखो इससे क्या होगा, इससे आप लोग समझोगे कि मार्केट की सेंटीमेंट कैसे रीडिंग करना होता है और डिफरेंट डिफरेंट मार्केट के अंदर भी ये चीज आपको कहीं ना कहीं मदद करेगा। एंड ये सारे चीज आप देख देख के देख देख के आपको खुद आप मार्केट के अंदर एनालाइज करो, खुद मार्केट की सेंटीमेंट को ऑब्जर्वेशन करो, खुद ही आप मार्केट की जो बिहेवियर है वो सिंपल तरीके से समझ लो, राइट। ये कहीं ना कहीं इस वीडियो की इंटेंशन है। एंड दोस्तों मैं प्लानिंग कर रहा हूं कि इस टाइप की लाइव मार्केट के अंदर जो market sentiment, मार्केट बिहेवियर कैसे समझे बेस्ड ऑन प्रीवियस बिहेवियर या कैंडलस्टिक की कुछ बिहेवियर हो गया, इस मार्केट की पैटर्न कुछ का बिहेवियर हो गया, ये सारी चीजों को देखते हुए मैं वीडियो बनाने की प्लानिंग कर रहा हूं आप लोगों के लिए। और आप लोग डेफिनेटली कमेंट करके बताना कि इस टाइप की लाइव मार्केट के अंदर जो सेंटीमेंट मैं आप लोगों के लिए रीडिंग करना सिखा रहा हूं, क्या इस टाइप की वीडियो आप लोगों को और चाहिए या नहीं चाहिए। और आज का वीडियो कैसा लगा वो भी कहना है कि इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना। So thank you so much for watching this video.